नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में हम बात करेंगे कि कैसे आप एक phone banking officer बन सकते हो और इस phone banking officer बनने के लिए आपको क्या क्या education qualification, job roles and responsibility क्या होता है, कौन से कंपनी सबसे ज़्यादा सैलरी देता है, ठीक है, जॉब timing क्या होता है, सब इस video में हम डिस्कस करेंगे। video को आप एंड तक देख जरूर देखना है। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि यदि आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस video को लाइक और शेयर जरूर कर देना है। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे एक phone banking officer बनने के लिए आपको क्या चाहिए। तो सबसे पहले ग्रेजुएशन होना जरूरी है दोस्तों। ग्रेजुएट होने के साथ साथ दोस्तों आपको गुड कम्युनिकेशन, इंग्लिश और हिंदी आना तो ज़रूरी है, प्लस लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए। लोकल लैंग्वेज मैंडेटरी नहीं है क्योंकि बैंक में जो है बहुत सारे वर्टिकल होते हैं, आपको नहीं पता कि कौन से वर्टिकल आपको वहाँ पे पिंच किया जाएगा, लेकिन इंग्लिश और हिंदी यदि आपको आता है तो जॉब आपको पक्का लग सकता है। Phone banking officer में नेक्स्ट जो आता है दोस्तों यहाँ पे जॉब रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। एक phone banking officer का जो जॉब रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, आप आसान भाषा में आप ये समझ सकते हो कि एक कॉल सेंटर जो एग्जीक्यूटिव होते हैं उसका जॉब रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है, सेम वैसे ही होता है, लेकिन यहाँ पे इसका डोमेन अलग है तो इसका अलग ही रहेगा, थोड़े बहुत अलग रहेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप एक phone banking officer हो तो आपका काम क्या रहेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका काम ये रहेगा कि आपको जो भी कस्टमर कॉल करेगा तो उसका कंप्लेंट, क्वेरी, रिक्वेस्ट लेना है और वन कॉल पे ही उसका प्रॉब्लम रिजॉल्व करना है। तो इसमें सिनेरियो, दो तीन सिनेरियो आता है, वो सिनेरियो क्या है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले कोई क्वेरी, क्वेरी मीन्स आपको कॉल करके आपको कोई बैंकिंग प्रोडक्ट के बारे में पूछता है तो आपको उसी प्रोडक्ट के बारे में आपको जो है वन कॉल पे ही आपको देना होता है, दो चार मिनट में आपको ख़त्म हो जाता है। और सेकेंड थिंग आपका रिक्वेस्ट, यदि कस्टमर चाहता है कि कस्टमर का जो कार्ड है वो एक्सपायर्ड होने वाला है या एक्सपायर्ड हो चुका है फॉर एग्जांपल, तो आपको वो रिक्वेस्ट करते हैं कि सर मेरा जो है आ, मेरा कार्ड जो एक्सपायर हो चुका है, मुझे रिन्यूअल कराना है कार्ड को, तो आपको उस टाइम पे कस्टमर का रिक्वेस्ट ले करके एटीएम कार्ड रिप्लेसमेंट का रिक्वेस्ट ले करके आपको वहाँ पे वो का, काम को ख़त्म कर देना होगा, ठीक है। आपको उसके एड्रेस पे आपको भेजना, आपको तो भेजना नहीं होगा, आप जस्ट कस्टमर का रिक्वेस्ट लेने के बाद वो रिक्वेस्ट ऑटोमेटिकली आपके सीआरएम में जो है फिट हो जाएगा और बैक एंड टीम को वो समझ में आ जाएगा कि ये कस्टमर का कार्ड एक्सपायर होने वाला है, रिक्वेस्ट दिया है, रिप्लेसमेंट करना है, उन लोग काम कर लेगा, आप जस्ट रिक्वेस्ट लेना है आपको। तीसरा ये होता है कि कंप्लेन, अगर कोई कस्टमर कहते हैं कि मेरा एटीएम कार्ड जो है गुम हो चुका है, अभी इसको बंद करवाना है, तो आपको उसी टाइम पे जो है जो कंप्लेंट डिपार्टमेंट है उसको फॉरवर्ड कर सकते हो, या आप आपके पास अथॉरिटी है कार्ड को बंद करने का तो आप कर सकते हो वहाँ वन कॉल पे, ठीक है। सिर्फ एटीएम कार्ड नहीं, अगर दूसरे जैसे अनधिकृत ट्रांजैक्शन होता है, ठीक है ना, बैलेंस डिडक्शन होता है, तो इसी प्रकार भी कंप्लेन जो आता है जो कि आपको वन कॉल पे रेजोल्यूशन करना होता है, ये अलग हो गया। सेकेंड थिंग यह है दोस्तों, आपको जो है एक क्रॉस सेलिंग ऑप्शन भी यहाँ पे होता है। क्रॉस सेलिंग ऑप्शंस मीन्स ये आपको ज़्यादातर क्रेडिट कार्ड जो ऑफिसर होते हैं उनके लिए है। फॉर एग्जांपल मैं एक क्रेडिट कार्ड होल्डर हूँ और आप एक Phone Banking Officer हो, ठीक है। यदि मैंने आपको कॉल किया है कि सर मेरा जो क्रेडिट कार्ड में है उसका लिमिट जो है थोड़ा इंक्रीज़ करना है, आपको उसको लिमिट तो इंक्रीज़ अगर वहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे सिस्टम में देखेंगे अगर इंक्रीज़ करना उसका अप्रूवल आया है और तो वहाँ पे कर सकते हो। अगर उसके साथ ही साथ आपको क्रॉस सेलिंग ये करना है कि कस्टमर का इंक्रीज जो क्रेडिट लिमिट है वो तो इंक्रीज़ कर दिया है, साथ ही साथ ये भी देखना है कि जो क्रेडिट कार्ड के ऊपर जो प्री अप्रूव्ड लोन होता है, जैसे two wheeler loan, four wheeler loan या पर्सनल लोन, ऐसा अगर प्री अप्रूव्ड लोन भी है तो कस्टमर को आपको बताना होगा सर आपके कार्ड में प्री अप्रूव्ड ऑफर है, आप चाहे तो इसका लाभ उठा सकते हो। बहुत सारे कस्टमर को पता नहीं होता लेकिन ये हम बता सकते हो। इस तरह क्रॉस लिंक का भी एक ऑप्शन वहाँ पे होता है। तो इस तरह आपका जो है जॉब रोल्स और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रहता है। और ये दोस्तों आपको एक महीने का ट्रेनिंग में सब कुछ आपको बता देगा। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों इसका जो है जॉब timing की। तो जॉब timing दोस्तों अलग-अलग बैंक में अलग-अलग जॉब timing होते हैं। I hope seven A M से लेकर के नाइट टेन ओ क्लॉक तक रहता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों सैलरी। सैलरी कौन से बैंक कितने सैलरी आपको दे रहा है। तो इसमें यदि आपको सैलरी में बात करेंगे तो दोस्तों इसमें सबसे पहले जो icici bank है, icici bank के लिए दोस्तों करीब दो लाख रुपए का आसपास जो है icici bank जो दे रहा है। और इसके अलावा दोस्तों जो है Hdfc bank, तो Hdfc bank भी आपको आ, आप ऊपर स्क्रीन पे देख लीजिए कौन से बैंक कितने आप देख रहा है। यहाँ पे Hdfc bank है, और फिर एच एस बी सी बैंक है, फिर फिर kotak mahindra bank, ठीक है। पूरा देख लीजिए कौन सा बैंक कितना दे रहा है। तो ये बैंक इतना सैलरी जो है प्रोवाइड कर रहा है। और, और एक बात दोस्तों है कॉल्स। कॉल्स एक दिन में कॉल्स कितना हैंडल करना होता है, तो वन एंड एवरेज एक दिन में दोस्तों कम से कम 80 से लेकर के 100 कॉल आपको इनकमिंग कॉल या आउटगोइंग कॉल एक दिन में आता है। तो ऑन एन एवरेज 80 से लेकर के 100 कॉल आपको मेंटेन करना होता है। तो दोस्तों इस video में इतना ही। यदि आपको video में और कुछ जानना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। और हमारे Whatsapp Group में यदि आप ज्वाइन नहीं हुआ तो Whatsapp Group का लिंक नीचे दिया हुआ है, ज्वाइन कर लीजिए। इस video में इतना ही दोस्तों। video पसंद आने पर लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।